Hello friends, welcome to my channel. आज हम connectedness से रिलेटेड टॉपिक्स पे आए हैं। तो connectedness से रिलेटेड theorem हम करेंगे। E be a connected subset of X T, X T is a metric space. तो ई उसका क्या है, एक सबसेट है। A and B are separated sets. A और बी हमें separated sets गिवन है। तो जब भी separated sets की बात आती है मीन्स हमें A closure intersection B is equal to phi given है और A intersection B closure is equal to phi given है। ये मैं बात आपको हर वीडियो में बोलती हूँ, जब भी Separated की बात आती है आपके माइंड में ये चीज़ साथ के साथ आ जानी चाहिए। सच that, ये मैं बार बार आपको इसलिए बोलती हूँ ताकि आपको स्पेशली ये चीज़ याद ना रखनी पड़े कि क्या था वहाँ पे। जब बार बार आप ये वीडियो में सुनते रहेंगे कि A closure intersection B is equal to phi है और A intersection B closure is equal to phi है, तो आपको ये चीज़ भूलनी ही नहीं है कभी। एग्जाम में कोई डाउट ही नहीं होगा कि ए क्लोजर था या बी क्लोजर था, कहाँ पे फाई था, कहाँ पे क्या था। इसलिए मैं आपको जब भी Separated की बात आती है आपको बोलती हूँ कि ये चीज़ ध्यान में रखना, ठीक है। और वीडियो में सुनते सुनते आपको अब तक याद ही होगी होगी। Such that E is the subset of A union B, either E is the subset of A और E is the subset of B. हमें गिवन क्या है, E is the subset of A union B. We have to prove either E is the subset of A और either E is the subset of B. चलिए, E is a connected space, ये हमें गिवन है, ये चीज़ ध्यान रखना। और ए और बी क्या है, हमें Separated गिवन है। चलिए हम इसका प्रूफ देख लेते हैं। हम कंट्राडिक्शन से ये प्रूफ करेंगे। हमें प्रूफ करना है E is contained in A और E is contained in B, तो हम ये दोनों को ले लेते हैं कि ये नहीं कंटेन कर रहे, ठीक है। E is not the subset of A और E is not the subset of B. देखिए, अगर E A का सबसेट नहीं है, हम कोई एलिमेंट लेते हैं, there exist A belongs to E। अगर हमने A जो है वो E को बिलोंग करता हुआ कोई एलिमेंट लिया और E जो है वो A का सबसेट नहीं है, इट इम्प्लाइज A कोई एलिमेंट लिया जो E को बिलोंग कर रहा है, सच that A किसको बिलोंग नहीं कर रहा, B को बिलोंग नहीं कर रहा, ठीक है। A जो है वो E को बिलोंग कर रहा है because E is not the subset of B, तो E, A जो है वो B को बिलोंग नहीं कर रहा। उसकी उसी तरह ही हम एक इस तरह से ले लेते हैं, there exist B belongs to E such that B does not belong to A. हमने इस तरह से एलिमेंट लिए, ये हमारा, ये हमने लेट किया, let E is not the subset of A, is not the subset of B. A जो है वो E को बिलोंग कर रहा है बट वो B को बिलोंग नहीं कर रहा, B जो है वो E को बिलोंग कर रहा है बट वो A को बिलोंग नहीं कर रहा। हमने इस तरह से ले लिया ये कुछ, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे ए जो है वो ई को बिलोंग कर रहा है बट वो बी को बिलोंग नहीं कर रहा, बट जो ई है वो पूरे का पूरा किसके अंदर कंटेन कर रहा है, ए यूनियन बी के अंदर कंटेन कर रहा है। E that is the subset of A union B. अगर कोई एलिमेंट ए जो है वो ई को बिलोंग कर रहा है बट वो बी को बिलोंग नहीं कर रहा, तो वो किसको बिलोंग करेगा? ई जो है वो सबसेट है ए यूनियन बी का। अब वो ए बी में नहीं है तो कहीं ना कहीं तो होगा ना, तभी वो ई में आएगा। ई में अगर वो आ गया है और बी में नहीं है तो वो कहीं ना कहीं तो होगा, तो वो कहाँ पे होगा? ए में होगा। इसको हम कुछ फर्स्ट नाम दे देते हैं, फ्रॉम फर्स्ट एंड सेकंड। देखिए E is the subset of A union B. A जो है वो बी में नहीं है बट वो ई का एलिमेंट है, तो किस में होगा? वो ए में होगा। निकल आया हमारे पास ए किसको बिलोंग करेगा? A belongs to A. A किसको बिलोंग करेगा? ए को बिलोंग करेगा। और यहाँ से हमारे पास एक चीज़ और निकल आएगी, E is the subset of A union B, B is not, B does not belong to A, A को बिलोंग नहीं कर रहा बट वो ई को बिलोंग कर रहा है, बट वो ई को बिलोंग कर रहा है तो किसको बिलोंग करता होगा? बी को बिलोंग करता होगा। And B belongs to B. यहाँ से ये सबसेट से हमें ये चीज़ पता चल गई और ये चीज़ हम एज्यूम करके चल रहे हैं, A belongs to A and B belongs to B. चलिए अब हम कुछ देखते हैं। Let G is equal to E intersection A and H is equal to E intersection B. अब देखिए ए जो है वो किसको बिलोंग कर रहा है? ई को बिलोंग कर रहा है। यहाँ पे हम यही चीज़ लेके चले थे, ए ई को बिलोंग कर रहा है और ए यहाँ पे हमारे पास आ गया, ए को भी बिलोंग कर रहा है। Also A belongs to A. हमारे पास जी क्या है? G is the intersection of E and A. A कोई पॉइंट है, ई को भी बिलोंग कर रहा है, ए कोई पॉइंट है वो ए को भी बिलोंग कर रहा है। It implies G is non empty, G is not equal to phi. अब हमारे पास बी कोई पॉइंट है जो ई को बिलोंग कर रहा है, also B belongs to B, it implies H is non empty, H is not equal to phi. देखिए ए कोई ई को बिलोंग करता हुआ एलिमेंट यहाँ पे था और ए ने ए को भी, ए को भी बिलोंग कर गया, तो हमने बोल दिया कि इनकी इंटरसेक्शन का जो है यानी कि जी जो हमने इसकी intersection Lee that is not equal to phi. Then B जो था वो ई को बिलोंग कर रहा है और बी यहाँ पे बी को भी बिलोंग कर रहा है, तो ये दोनों चीज़ें हमने यहाँ पे लिख दी। Then H जो है वो इंटरसेक्शन है ई और बी की, तो हम बोल देंगे H is not equal to phi. हमारी एक कंडीशन होगी तो ये नॉन एम्प्टी हो गई। जी एंड एच जो है हमारे पास क्या हो गए, नॉन एम्प्टी हो गए। अब हम चेक करते हैं जी इंटरसेक्शन एच क्लोजर। चलिए G intersection H closure check करते हैं। जी क्या है हमारे पास, ई इंटरसेक्शन ए, और एच क्या है, that is E intersection B closure.
G E intersection A, H है हमारे पास ई इंटरसेक्शन बी, उसका हमने क्लोजर कर दिया। अब जब हम ई इंटरसेक्शन बी क्लोजर करेंगे वो हमारे पास क्या होगा, E intersection A intersection E closure intersection B closure, ठीक है। जब हम इसका पूरा का पूरा क्लोजर करेंगे E closure intersection B closure, इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं, ठीक है। अब हमने इसको इस तरह से लिख दिया, अब हम इसको open करके लिखते हैं is equal to E intersection E closure intersection A intersection B closure. E को इसके साथ, ए को इसके साथ, इस तरह से हमने लिख दिया E intersection E closure A intersection B closure. अब देखिए ए इंटरसेक्शन बी क्लोजर आपका किसके इक्वल होता है, A intersection B closure is equal to five. Why this is five? Because A and B हमें क्या गिवन है, Separated sets गिवन है। ए एंड बी हमें क्या गिवन है, Separated sets गिवन है। तो ए इंटरसेक्शन बी क्लोजर किसके इक्वल आ जाएगा, फाइव के इक्वल आ जाएगा। Is equal to E intersection E closure intersection phi. क्यों? A and B are separated sets, ठीक है। ए एंड बी Separated है तो हम क्या बोलेंगे कि ये जो ए इंटरसेक्शन बी क्लोजर किसके इक्वल आ जाएगा, फाइव के इक्वल आ जाएगा। अब हमें चेक करना है E intersection E closure. E intersection E closure किसके इक्वल होगा, ई के इक्वल होगा, क्योंकि ई किसके अंदर कंटेन करता है हमेशा, ई क्लोजर के अंदर। तो ई इंटरसेक्शन ई क्लोजर किसके इक्वल आ जाएगा, ई के इक्वल आ जाएगा, और इंटरसेक्शन इसकी आ जाएगी फाइव के साथ। तो जब भी हम किसी सेट की इंटरसेक्शन उसके फाइव के साथ करते हैं तो क्या आ जाएगा हमारे पास, फाइव ही आ जाएगा। कोई भी एलिमेंट कॉमन नहीं है उसके अंदर, तो means G intersection H closure हमारे पास किसके इक्वल आ गया, जी इंटरसेक्शन एच क्लोजर हमारे पास आ गया फाइव के equal. Similarly we can say G closure intersection H is equal to five. Similarly हमें क्या पता चल गया कि जी क्लोजर इंटरसेक्शन एच भी किसके इक्वल आएगा, फाइव के इक्वल आ जाएगा। अब ये दोनों चीज़ें हमें ध्यान में रखनी है, और ये दोनों चीज़ों से हमें क्या पता चलता है कि ये जो जी एंड एच हैं वो क्या बन गए, G and H are separated. यहाँ से ये दोनों से हमारे पास ये रिजल्ट आ गया कि जी और एच क्या हैं, Separated हो गए, ठीक है। नेक्स्ट हम अब देखते हैं जी यूनियन एच की बात करते हैं। जी यूनियन एच, चलिए जी क्या है हमारे पास, ई इंटरसेक्शन ए। जी हमने क्या लिया था, यहाँ से हम चेक करते हैं, जी हमने लिया था ई इंटरसेक्शन ए और एच हमने क्या लिया था, ई इंटरसेक्शन बी। चलिए वो भी लिख लेते हैं। यूनियन एच हमने क्या लिया था, ई इंटरसेक्शन बी। अब यहाँ से देखिए E intersection A, E intersection B, इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं, E intersection A union B इन दोनों को हम इस तरह से लिख सकते हैं। ई को हमने कॉमन रख लिया, E intersection A union B। अब ए यूनियन बी हमारा किसके इक्वल है, देखते हैं ए यूनियन की बी के बारे में हमें क्या गिवन है। E is contained in A union B, E is the subset of A union B। चलिए हमें ये गिवन है E is the subset of A union B, E is the subset of A union B। देखिए यहाँ पे कोई हमारा ए यूनियन बी वाला सेट है, ये वाला E is the subset of A union B। E यहाँ पे कुछ अंदर है। जब मैं एक ई की इंटरसेक्शन ए यूनियन बी के साथ करूंगी, जब मैं इस सारे की इंटरसेक्शन करूंगी तो मेरे पास क्या आ जाएगा, ये ई ही आ जाएगा। तो मेरे पास क्या आ गया, ये ई ही आ गया। ठीक है, जब मैंने इसकी इंटरसेक्शन की तो मेरे पास क्या आ गया, ये ई आ गया। अगर ये ई सेट आ गया, अब देखिए जी यूनियन एच किसके इक्वल आ गई, ई के इक्वल आ गई। अब हमने डिस्कनेक्टेड सेट की डेफिनेशन की थी लास्ट वीडियो में, हमने डिस्कनेक्टेड सेट की डेफिनेशन की थी। हमें सबसे पहले क्या चेक करना होता था, हमें सबसे पहले देखना था A is not equal to phi and B is not equal to phi. यहाँ पे हमने देखा G is not equal to phi, ये जी जो है वो ई के ही सेट्स हैं, तो G is not equal to phi, G H is not equal to phi, और ये दोनों सेट्स जो हैं ये Separated भी हो गए हमारे पास। ठीक है, यहाँ पे हमने ये चीज़ प्रूफ कर दी कि G and H are separated sets, ये Separated भी हो गए, ये नॉट इक्वल टू फाइव भी है। इनकी इंटरसेक्शन हमने चेक की तो इनकी इंटरसेक्शन भी फाइव है, तो हमने ये चीज़ चेक की, इनकी यूनियन चेक की तो इनकी यूनियन भी किसके इक्वल आ गई, जी यूनियन एच जो है वो हमारे पास किसके इक्वल आ गई, जी यूनियन एच भी हमारे पास ई के इक्वल आ गई। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि ये जो ई है यहाँ पे क्या बन गई, ये तो डिस्कनेक्टेड होगी, बिकॉज हमें ई के लिए जी और एच जो है हमें ऐसे मिल गए। ई स्पेस जो होती है वो डिस्कनेक्टेड कब होती है, ई स्पेस डिस्कनेक्टेड होती है जब जी और एच जो है अगर हमें Separated मिल जाए, means G intersection H closure और एच क्लोजर इंटरसेक्शन बी हमें किसके इक्वल मिल गए, फाइव के इक्वल मिल गए। और यहाँ से हमें क्या पता चल गया कि ई क्या है, डिस्कनेक्टेड है, तो it implies E is disconnected. हमने ई स्पेस के लिए कोई जी और एच ढूंढ लिए जिसने वो सारी कंडीशंस को सेटिस्फाई कर दिया डिस्कनेक्टेड की, तो ई यहाँ पे क्या बन गया, डिस्कनेक्टेड मिल गया। तो ई अगर डिस्कनेक्टेड बन गया तो ई तो हमें क्या गिवन था, E be a connected subset. E हमें क्या गिवन था, कनेक्टेड सबसेट। और हमने यहाँ पे क्या लेके आए हैं हम, E is a disconnected subset, E disconnected बन गया, which is contradiction, which is contradiction as E is connected, और E is connected जो है ये चीज़ हमें गिवन है। ठीक है, E is connected गिवन है, सो E, देखिए किस चीज़ की कंट्राडिक्शन आई, हम क्या लेके चले थे जिस चीज़ की कंट्राडिक्शन आई, हमने सोचा था कि E is not the subset of A and E is not the subset of B। इस चीज़ की कंट्राडिक्शन आई, इसका मतलब क्या हुआ, either E is the subset of A और E is the subset of B। ठीक है, so either E is the subset of A और E is the subset of B, hence proved. अगर आपको कहीं पे भी कोई भी चीज़ इस पूरे theorem में हर सारी जगह पे कुछ भी समझ नहीं आया है तो आप मुझे कमेंट करके उसी टाइम पे अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। और अगर आपको सारी वीडियो समझ आ गई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, प्लस एक चीज़ और कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए सबके साथ। और देन एक चीज़ और करनी पड़ेगी, आपको सब्सक्राइब करना पड़ेगा, बिकॉज अगर आपको ऐसी बहुत सारी वीडियोस और देखनी है तो आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और सब्सक्राइब करने के बाद आप क्या करेंगे, एक बेल आइकन को प्रेस करेंगे, क्योंकि बेल आइकन को प्रेस करेंगे तभी आपको नोटिफिकेशन साथ के साथ मिल जाएगी वीडियोज़ की। बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। Thank you, have a nice day, keep watching my videos.